नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, पंचायत चुनाव में सभी शिक्षकों और कर्मियों की ड्यूटी लगाई गई है। किसी की पीठासीन अधिकारी के रूप में ड्यूटी लगी है, किसी की प्रथम मतदान अधिकारी के रूप में, किसी की द्वितीय और किसी की तृतीय मतदान अधिकारी के रूप में ड्यूटी लगी है। लेकिन साथियों, हमें एक टीम वर्क के रूप में कार्य करना है। ऐसा नहीं है कि सभी काम पीठासीन को करने हैं या द्वितीय मतदान अधिकारी का कार्य द्वितीय मतदान अधिकारी को ही करना है। हमें सभी को मिलकर कार्य करना होगा। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मतदान के लिए मतपत्र को हम कैसे तैयार करें। हमें मतपत्र मिल जाएँगे, लेकिन मतपत्र को चुनाव के लिए हमें तैयार करना होगा। ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हमें दो तरह की मोहर मिलेंगी, सुबोधक मोहर, उसमें क्या अंतर है, एक बॉर्डर वाली और दो बॉर्डर वाली सुबोधक सुबोधक मोहर जो हमें मिलेगी उसमें क्या अंतर है, ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ सुबोधक मोहर और एरोक्रॉस मोहर में क्या अंतर है और कौन सी मोहर कहाँ लगानी है, ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative video टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो साथियों, जैसे ही आप चुनाव से एक दिन पहले वहां पर पहुंचेंगे अपने ब्लॉक में, जहां से आपको सभी सामग्री मिलेगी, तो उसमें सबसे पहले आप अपना पहचान पत्र, अपना लेटर लेंगे ड्यूटी का, उसके बाद आपको सामग्री प्राप्त करनी है। जब आप सामग्री प्राप्त करेंगे तो आपको मतदाता सूची मिलेगी और इसके साथ-साथ आपको कुछ सामग्री मिलेगी, जैसे आपको मतपत्र मिलेंगे, आपको कुछ मोहर मिलेंगी। तो इन मोहरों की हमें पहचान होनी चाहिए कि कौन सी मोहर किस काम आती है। जैसे हमें कुछ एरोक्रॉस सील मिलेंगी, इस तरह की आपको चार एरोक्रॉस सील मिलेंगी जो आपकी मतदाता के काम की होती है। मतदाता इनकी मदद से अपना मतदान करते हैं। इन मोहरों को आपको जो आपका मतदाता जहां जहां मत का कक्ष होता है, जहां पर मतदाता अपने मत का प्रयोग, मताधिकार का प्रयोग करता है, वहां पर इन मोहरों को आपको रखना है। धागे से बांध के इनको आप रख देंगे। तो इन मोहरों को एरोक्रॉस मोहर कहते हैं, जो मतपत्र के ऊपर लगती है, जहां पर मतदान अपना जिस, जिस भी मेंबर को वोट करना चाहता है, जिस भी उम्मीदवार को वोट करना चाहता है, वहां पर इनकी मदद से मोहर लगाई जाती है। तो ये मतदाताओं के उपयोग के लिए मोहर होती है, इनको एरोक्रॉस मोहर कहते हैं। इसके साथ साथ कुछ मोहर आपको और मिलेंगी, जिन्हें सुभेदक मोहर कहेंगे। सुभेदक मोहर की खास बात होती है, आपको दो सुभेदक या सुभिन्नक मोहर मिलेंगी, जिनमें एक में तो सिंगल बॉर्डर होगा और एक में डबल बॉर्डर होगा। जो सिंगल बॉर्डर होगी वो आपकी ग्राम प्रधान के मतपत्र पर पीछे लगेगी और इसके साथ साथ ग्राम पंचायत के सदस्य के पीछे लगेगी और इसमें कॉलम होंगे। सबसे पहले विकास खंड का कॉलम होगा। आपको जब आप मतपत्र तैयार करेंगे तो आपको उनके पीछे मोहर लगानी है और उसमें जो एंट्रीज है वे फिलअप करनी पड़ेंगी, जैसे विकास खंड, मतदान स्थल क्रमांक, ग्राम पंचायत का नाम और वार्ड क्रमांक। अगर आप प्रधानी का, ग्राम प्रधान का मतपत्र तैयार कर रहे हैं तब आपको वार्ड क्रमांक लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप सदस्य का मतपत्र तैयार कर रहे हैं, जो सदस्य के मतपत्र के पीछे मोहर लगा रहे हैं और एंट्रीज पूरी कर रहे हैं, तब आपको वार्ड क्रमांक लिखना होगा। तो ये आपकी सिंगल बॉर्डर वाली मोहर होगी, इसे कहेंगे हम सुबोधक या सुभिन्नक मोहर। इसी के साथ साथ आपको एक और मोहर मिलेगी जिसमें डबल बॉर्डर होगा, जैसे ऊपर डबल बॉर्डर दिखाया गया है, इस तरह का डबल बॉर्डर होगा। और ये मोहर जो होगी आपकी क्षेत्र पंचायत सदस्य के मतपत्रों के पीछे लगेगी और इसके साथ साथ जो आपके क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं उनके पीछे लगेगी और जो आपके जिला पंचायत सदस्य हैं उनके पीछे ये मोहर लगेगी। इसमें विकासखंड आपको भरना होगा, मतदेय स्थल क्रमांक भरना होगा, निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक भरना होगा, क्योंकि उसमें वार्ड संख्या नहीं होती क्षेत्र पंचायत में और जिला पंचायत में, वहां निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक होती है, तो आपको निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक भरनी होगी, क्षेत्र का नाम भरना होगा और जिले का नाम भरना होगा आपको। तो ये मोहर आपको उसके पीछे लगानी है। अब अब मैं आपको दिखाता हूं किस तरह के आपको मतपत्र मिलेंगे। देखिए एक एग्जाम्पल है सदस्य ग्राम पंचायत। आपको जो सदस्य ग्राम पंचायत के मतपत्र मिलेंगे उनको आपको तैयार करना है, क्रमांक एक से लेकर आपके जितने भी क्रमांक तक हैं। लेकिन आपको वार्ड की पहचान कैसे करनी है, वार्ड की पहचान करने के लिए देखिए ये आपको इस तरह का मतपत्र मिलेगा। ये जो जहां पर डॉट डॉट लाइन है, इससे ऊपर का जो पार्ट होता है इसको कहते हैं प्रतिपर्ण, क्योंकि यहां से इसको मतपत्र को फाड़ा जाएगा। लेकिन फाड़ने से पहले द्वितीय मतदान अधिकारी यहां पर निर्वाचक नामावली की भाग संख्या लिखेंगे, जो भाग संख्या है निर्वाचक नामावली की उसको लिख देंगे और निर्वाचन का क्रम संख्या लिखेंगे। निर्वाचन की क्रम संख्या लिखने के बाद हस्ताक्षर और अंगूठे का उसका निशान लगाएंगे। ऐसा ही आपको चारों मतपत्रों में करना है। लेकिन जो आपके वार्ड के मतपत्र होंगे उनके पीछे जब आप उन्हें तैयार करेंगे तो उनमें आप सभी क्रमांक भर लेंगे, लेकिन जब वार्ड क्रमांक लिखेंगे तो वही वार्ड क्रमांक लिखेंगे जिसके ये मतपत्र हैं।
उसको मैं बाद में बताऊँगा। इस तरह का मतपत्र आपका होगा। देखिए, और इसके पीछे मोहर आपको लगानी है। इसी तरह जिला पंचायत सदस्य का मतपत्र आपका इस तरह का गुलाबी रंग का होगा, इसी तरह प्रधान का होगा और दूसरा होगा। तो ये मतपत्र है और इनके पीछे आपको सुबोधक चिन्ह वाली मोहर लगानी है और उसकी एंट्री तैयार करनी है। अब बात करते हैं मतदान के लिए मतपत्र हम कैसे तैयार करें। देखिए, मतदान स्थल पर पहुँचने के पश्चात पीठासीन अधिकारी को अन्य कार्यों के साथ मतदान के लिए मतपत्र तैयार करने होंगे। ये पीठासीन अधिकारी को नहीं, सभी को मिलकर तैयार करने हैं। इस हेतु मतदान के पूर्व वह लगभग आधे मतपत्रों में से प्रत्येक के पीछे की तरफ सुसंगत सुबोधक सील लगा देंगे। यानी मतदान से पूर्व आपको जिस दिन आपको मिलेंगे उसी दिन सुबोधक फिर इनमें लगानी है। ग्राम पंचायत सदस्य और प्रधान के निर्वाचन के लिए दिए गए मतपत्रों के पीछे निम्नलिखित सुबोधक सील, सुबन्नक सील लगाई जाएगी, जिसमें यह है आपका विकासखंड, मध्यस्थल ग्राम, ग्राम पंचायत। अगर आप प्रधान वाले के पीछे लगा रहे हैं तो आपको इधर के तीन कॉलम भरने हैं केवल, लेकिन अगर आप ग्राम सदस्य के लगा रहे हैं तो आपको वार्ड क्रमांक भी लिखना होगा। मान लीजिए आपके पास दो वार्ड हैं, पहले वार्ड के आपके मतपत्र 500 तक हैं, उसके बाद आपके दूसरे मतपत्र हैं दूसरे वार्ड के, तो जो 500 मतपत्र हैं उन पे वार्ड क्रमांक एक लिखा जाएगा, दूसरे पे वार्ड क्रमांक दो लिखा जाएगा। यानी वार्ड क्रमांक जब आप पीछे लिखेंगे उसी से पहचान पता चलेगी कि ये जो आपका मतपत्र है ये वार्ड क्रमांक एक के लिए हमने जारी किया है और एक का ही इसमें सदस्य ने मोट दिया है, मतदाता ने। तो इसमें आपको वार्ड क्रमांक में ही ध्यान करना है। इसके साथ साथ इसमें वार्ड क्रमांक केवल ग्राम पंचायत सदस्य के निर्वाचन से संबंधित सफेद रंग के मतपत्रों में भरा जाना है। प्रधान से संबंधित हरे रंग के मतपत्रों में वार्ड क्रमांक भरने की आवश्यकता नहीं है। अन्य प्रविष्टि सील से पहले ही रहेंगी, यदि न हो तो उन्हें भी भर लें। अब बात करते हैं क्षेत्र पंचायत की। क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत के सदस्य के निर्वाचन के लिए जो मुख्यतः क्षेत्र पंचायत का आपका नीले रंग का होगा और जिला पंचायत का आपका गुलाबी रंग का होगा प्राप्त हुए हैं, उनमें पीछे दोहरी बॉर्डर वाली आपको सुभेदक सील लगानी है। देखिए इसमें दोहरा बॉर्डर दिखाया गया है जिसका इंप्रेशन इस प्रकार है: विकासखंड, मतदान स्थल क्रमांक, निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक, क्षेत्र का नाम और जिला। तो इसमें निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक आता है वार्ड क्रमांक की जगह, तो उनके पीछे आपको ये मोहर लगानी है। इसमें क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत जैसी भी स्थिति के निर्वाचन के निर्वाचन क्षेत्र का क्रमांक भरा जाना है। मतपत्रों में सुबोधक सील लगाने और उनमें उपयुक्त अनुसार वार्ड या निर्वाचन क्षेत्र का क्रमांक लिखने के पश्चात पीठासीन अधिकारी को उसके नीचे अपने हस्ताक्षर करने हैं। किस तरह से करने हैं वो मैं आपको बता दूँगा। हस्ताक्षर करने का काम उसे मतदान की सुबह को ही करना है, इससे पहले भी करना है, उससे पहले नहीं। देखिए इसमें लिखा हुआ है उसमें मतदान की सुबह को ही करना है, लेकिन आप इसको पहले भी कर सकते हैं क्योंकि आपको तैयार करने में काफी टाइम लगेगा। प्रारंभ में कुछ मतपत्रों इन पे जो सभी बातें होती हैं उन पे ध्यान नहीं दिया जाता। प्रारंभ में कुछ मतपत्रों पर हस्ताक्षर करें और जैसे जैसे मतपत्रों का उपयोग होता जाए उसके अनुसार और मतपत्रों पर हस्ताक्षर करते जाएँ। प्रयास यह है कि मतपत्र के अंत में हस्ताक्षरित मतपत्र कम से कम संख्या में शेष रहें।
नेक्स्ट है आपका मतदाताओं क्रमवार मत जारी करने के बजाय, ये तो आपका इस तरह का है, इसमें इसके चक्कर में पड़ने की आपको जरूरत नहीं है। अब मैं आपको दिखाता हूं किस तरह की आपकी मोहर होगी। देखिए ये मोहर है आपकी, एक सिंगल वाली मोहर है आपकी। विकासखंड आप भर देंगे, मतदान स्थल क्रमांक भर देंगे, ग्राम पंचायत का नाम भर देंगे और वार्ड क्रमांक आपको ध्यान से भरना है। जिस वार्ड क्रमांक के लिए आप मतपत्र जारी कर रहे हैं उस वार्ड क्रमांक ही आपको भरना है। तो साथियों आपको इनको तैयार करना है और नीचे आप पीठासीन के हस्ताक्षर कर देंगे। इस तरह से आप इसमें हस्ताक्षर करेंगे। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल पे सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।